सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकान को ज़रूर प्रैस करें जिसे लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे कम्यूनिजम इस वीडियो में आपको पताऊँगा कि कम्यूनिजम का बेसिक कॉंसेप्ट बेसिक लॉजिक इजी वे में समझाऊँगा तो कॉंसेप्ट से पहले हम छोटी से इसकी डैफिनेशन और इसको रेड़ कर लेते हैं जोड़ किया होता है कम्यूनिजम में नाम सही बता चाला है कि यह जो फैक्टर परड़क्शन होते है जो प्रपर्टी होते है जो business होते हैं, जो trade होती है, जो industries होती है, यह control करती है, यह ownership इसके उपर किसकी होती है, community की, government की, community state की इसके उपर ownership होती है, इसको हम communism बोलते हैं, मतलब जितनी भी मुलक में trade हो रही है, मुलक में business रान हो रही है, मुलक में industrial, कोई भी जो काम हो रहा है, factor of production जो भी है, तो उस और उनके काम के मताबीक, उनकी अभिलिटी के मताबीक, उनकी जरूरियात के मताबीक कम्यूनिटी या ऋगवर्मेंट जो है, उनको चीज़ें परविड करती है जितनी, उनके बचों की फीजे,built उनको, medical facility, खाने पीने का खर्चा उनके रहने का जितना भी खर्चा वो सारा उनको परवाइड करती है Community, State या Government इसमें यह होता है और Capitalism में यह नहीं होता Capitalism में Private Ownership दे दी जाती है Communism में यह नहीं होता मतलब एक Community बनाई जाती है और उसकी जो Ownership है वो सारी Community या Government जो है उसको Run का रही होती है उसके उपर सारा Control का रही होती है और इसमें Product एक जैसी होती है Communism में थोड़ी Efficiency काम हो जाती है मतलब जब जितने भी Business मुलक में हो रहे हैं जितना भी काम हो रहे हैं तो जब लोगों को पता है मुझे यह चीज मिल जानी है तो थोड़ी सी Efficiency काम हो जाती है लोग कहते हैं कि यह मुझे थोड़ा मिल ली जाना है मतलब खाने पीने का सब कुछ प्रोड़क्ट मिल ली जानी है तो थोड़ी सी Efficiency भी काम हो जाती है Capitalism में यह नहीं होता है Capitalism में जो होता है ना लोगों को पता है हमने private ownership होती है मतलब पाकिसान इंडिया में ज्यादातार कुछ ही बड़ी बड़ी families है जो सारे मुलक को चला रही है और इनकी वज़ा से मुलक चला रही है तो mostly जो है पाकिसान इंडिया में कैपितलिजम को फालो किया जाता है ज्यादा बड़ी बड़ी families रान का रही है business और trade तो अमीर अमीर हो जा रहा है और गरीब जो है गरीब हो जा रहा है मतलब equal distribution नहीं है तो community में क्या होता है equal distribution होती है जितना वो contribute का रहा है उसके मताबिक उसकी abilities के मताबिक उसको दिया जाता है और इसमें government जो है इंटरफेस और सारा कंट्रोल जो होता है government और community state का होता है और इसमें production जो है वो एक जैसी होती है इतने competitor नहीं होते है जैसे private ownership होती है और उसमें competitor आजाते है मतलब different एक ही product जैसे laptop एडिफरेंट companies का होगा तो communism में और socialism में यह चीज़ में होती है उसमें एक जैसी होती है product सबको एक जैसी मिलनी है सबको खाने के लिए एक जैसा मिलना है चाइना और रशिया जो है ज़्यादा communism को follow का रहा है तो यह चोटा सा basic logic था communism का मैंने आपको बता दिया I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी है तो subscribe और like करना मत बूलिएगा अपना बहुत ख्यार लगिएगा दौाओं में याद रखिएगा गुडबाई